डियर स्टूडेंट्स, मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूं आप सभी का। बच्चों, मुझे कमेंट मिला था तो उसमें बताया गया था कि आप ऊंचे क्लास का वीडियो क्यों नहीं बना रहे हैं। तो मैं ऊंचे क्लास का वीडियो बनाना चाहता हूं और ऐसा नहीं है कि मैं नहीं बनाना चाहता हूं, लेकिन अब क्या है कि जिसको मैंने शुरू किया है उसको अधूरा छोड़ दिया जाए ये अच्छा नहीं लगता। इसीलिए मैं चाहता हूं कि ये कंप्लीट हो जाए, उसके बाद फिर मैं उसको बनाना शुरू करूंगा। अगर एक साथ बनाता हूं तो कई सारे कमेंट आने लगते हैं, कोई इस सब्जेक्ट का मांगता है, कोई उस सब्जेक्ट का, कोई इस क्लास का, उस क्लास का, फिर एक साथ देने में काफ़ी प्रॉब्लम हो जाता है। इसीलिए मैं उस तरह का नहीं करना चाहता। अब यहाँ पे जूनियर क्लास का मैं बना रहा हूँ तो लगभग लगभग जूनियर क्लास का कई सारे सब्जेक्ट मैं कंप्लीट कर देना चाहता हूँ, उसके बाद फिर ऊंचे क्लास में कदम बढ़ाऊँगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो बच्चों, आज ये क्लास फाइव का मैथ है जिसे हम लोग कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं लगातार। स्कूलों में कई सारे चैप्टर पढ़ाई हो चुका है और आगे चैप्टर बढ़ गया उसमें, तो इसीलिए मैं बीच में ही पीछे वाला चैप्टर जो है, मैं चैप्टर फाइव का Introducing Video बना चुका हूँ, लेकिन उसमें अभी आगे मैं बनाने के लिए एक्सरसाइज रोक दिया हूँ और मैं चैप्टर टेन में आप लोगों को बना के दिखाऊंगा ताकि आप लोग स्कूल के साथ साथ चल सकें। तो यहाँ पे चैप्टर टेन का ये Introducing Video है, लेकिन इसमें इंट्रोड्यूसिंग में ज़्यादा कुछ है नहीं, इसीलिए मैं इसके इंट्रोड्यूसिंग के साथ साथ मैं इसका एक, एक एक्सरसाइज भी इसके साथ में दूंगा, उसको सॉल्व करके दिखाऊंगा। तो आइए हम लोग देखते हैं चैप्टर टेन में क्या दिया हुआ है। ये चैप्टर टेन है, मेजरमेंट ऑफ वेट। तो मेजरमेंट मतलब होता है मापना, वेट वजन, किसी वस्तु का वजन हम किस प्रकार से मापते हैं और कैसे जानते हैं उसका वेट, तो इसी से संबंधित ये चैप्टर दिया हुआ है। तो इसमें आता है केजी और ग्राम, दो ही चीज़ आता है। तो यहाँ पे उसी तरह से दिया हुआ वन केजी, तो वन केजी इक्वल टू क्या होता है, वन थाउजेंड ग्राम होता है। One K G equal to one thousand gram और वन ग्राम उसी को जस्ट उल्टा किया हुआ है, वन ग्राम इक्वल टू, तो वन ग्राम इक्वल टू हो जाता है one by one by thousand K G. ये केजी में बदल गया, ग्राम केजी में बदल गया और केजी जो है वो ग्राम में बदल गया। यहाँ दो ही यूनिट के बारे में बतलाया गया है, एक हो गया ग्राम जो कि ये छोटा स्मॉल यूनिट हो गया ग्राम, और एक हो गया केजी किलोग्राम, ये बड़ा यूनिट हो गया। तो जब बड़ा यूनिट में लिखा जाता है तो छोटा नंबर लिखाएगा और जब छोटा यूनिट में लिखा जाता है तो बड़ा नंबर लिखाएगा। ये दोनों इक्वल है, वन के जी और वन थाउजेंड ग्राम, लेकिन यहाँ पे ग्राम में जब लिखा गया है तो इतना बड़ा नंबर बन गया है और जब केजी में लिखा गया है तो इतना छोटा नंबर बना हुआ है। तो कहने का मतलब है कि जब हम बड़े यूनिट से छोटे यूनिट की ओर जाते हैं तो हमको मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो इसमें एक एरो लगा देते हैं, इससे आपको समझने में आसान होगा। ये हम एरो लगा दिए, हम बड़े यूनिट से छोटे यूनिट की ओर जा रहे हैं, इधर गए और एक बार हम इधर से इधर गए, छोटे छोटे यूनिट से बड़े यूनिट की ओर गए हम लोग। तो इसमें जब हम बड़ा से छोटा में जाएंगे तो हमको क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई। तो इधर से इधर कन्वर्ट करने के लिए हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और छोटे यूनिट से बड़े यूनिट पे जाने के लिए हमको डिवाइड करना पड़ेगा।
तो इस बात को हम लोग बिल्कुल ही ध्यान में रखना है कि बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में जाने के लिए मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और छोटे यूनिट से बड़े यूनिट में जाने के लिए डिवाइड करना पड़ेगा। इस चैप्टर में इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, इसी को घुमा फिरा के दिया हुआ है। अब इसी में आपको और क्या मिलने वाला है, इसमें और ज़्यादा कुछ नहीं मिलेगा, पूरा चैप्टर इसी पे इसी के आसपास घूमता है। तो इस चैप्टर में उसी से संबंधित आपको एड मिलेगा, सब्ट्रैक्ट मिलेगा, मल्टीप्लाई मिलेगा, डिवाइड मिलेगा और वर्ड प्रॉब्लम मिलेगा। तो वर्ड प्रॉब्लम में भी ये चार में से कोई एक तो रहेगा। तो बस इतना ही ये चैप्टर है, आप इतना समझ गए तो ये चैप्टर पूरी तरह से आप कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए हम लोग सॉल्व करते हैं एक्सरसाइज सत्तावन को। डियर स्टूडेंट्स, हम लोग आ चुके हैं चैप्टर टेन का एक्सरसाइज सत्तावन में। तो कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो मेरा व्हाट्सअप नंबर मांगते रहते हैं, तो मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे देता हूं, लेकिन आप लोगों को याद रखना है कि व्हाट्सअप नंबर में सिर्फ व्हाट्सअप करना है, क्योंकि इसमें कॉल नहीं होगा। इसमें मैंने कोई रिचार्ज नहीं करवाया है, सिर्फ इससे व्हाट्सअप चलता है। तो ये नंबर मैं दे देता हूँ आप लोगों को, ये व्हाट्सअप नंबर है। आप लोगों को किसी तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, नहीं तो व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन को हम लोग पढ़ते हैं कन्वर्ट इनटू किलोग्राम। किलोग्राम मतलब ग्राम में है और इसको किलोग्राम में बनाना है, मतलब है कि ये छोटा यूनिट से बड़ा यूनिट में जाना है और छोटा यूनिट से बड़ा यूनिट में जाने के लिए हम लोगों को करना पड़ता है डिवाइड। तो हम लोगों को किलोग्राम में चेंज करने के लिए डिवाइड करना पड़ेगा ग्राम से किलोग्राम। जैसे कि मैं बतला चुका हूँ, ये है ग्राम और ये है किलोग्राम। तो अगर हम किलोग्राम से ग्राम में जाते हैं तो मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमको इसमें, और ग्राम से किलोग्राम में आते हैं तो हमको डिवाइड करना पड़ेगा। यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एम, एम मतलब मल्टीप्लाई, और ग्राम से किलोग्राम में जाने के लिए हमको डिवाइड करना पड़ेगा डी। बस इसी के अनुसार हम लोग चलते हैं। अब यहाँ पे हम लोग को ग्राम से जाना है किलोग्राम में, किलोग्राम ग्राम से किलोग्राम, तो इसका मतलब है कि डिवाइड करना पड़ेगा, इसको हमको डिवाइड करना पड़ेगा वन थाउजेंड से। तो हम डायरेक्ट इसको कर देते हैं five nine three by one thousand, ये हो गया। तब इसको जो है डिवाइड करने का सबसे इजी तरीका कैसे पता चलेगा कि डिवाइड में क्या आएगा। तो यहाँ पे one two three three zero है, तो थ्री जीरो का मतलब हम इधर से गिनेंगे थ्री और उसके बाद पॉइंट दे देंगे, मतलब यहाँ पे आ जाएगा zero point five nine three K G, ये इसका आंसर हो जाएगा। कंप्लीट हो गया। अब बी नंबर में सिक्सटी फाइव ग्राम दिया हुआ है, तो इसको भी सेम वही करना है। क्या करना है, सिक्सटी फाइव को वन थाउजेंड से डिवाइड कर देना है। वन थाउजेंड से डिवाइड कर दिए तो क्या होगा। अब इसको इजी वे में हमको डिवाइड जानने के लिए क्या करना होगा, वन टू थ्री जीरो है, इसका मतलब है कि पॉइंट के बाद थ्री नंबर होना चाहिए, तीन तो नंबर होना चाहिए। तो यहाँ पे एक नंबर होगा, फिर यहाँ होगा, यहाँ ये लास्ट में आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा zero point zero six five ये के जी, ये आंसर हो जाएगा। यहाँ पे पॉइंट के बाद आप देख रहे हैं तीन नंबर है, तो एक नंबर यहाँ पे नहीं है, दो नंबर ऑलरेडी है तो नहीं है जहाँ पे, वहाँ पे हम जीरो लगा देंगे। ये हो गया कंप्लीट। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सी में यहाँ पे नंबर को और छोटा किया गया है, तो यहाँ पे भी हम वही करेंगे, तो थ्री लिखेंगे और इसको वन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। अब इसको डिवाइड क्या होगा, तो हमको पॉइंट के बाद तीन नंबर चाहिए, तो जीरो पॉइंट हो गया, उसके बाद एक नंबर तो है लेकिन दो नंबर नहीं है, तो इसके लिए हम वहाँ पे जीरो रखेंगे और थ्री के जी, ये आंसर हो गया इसका। अब यहाँ पे फोर नंबर है, फोर डिजिट है यहाँ पे, तो यहाँ पे नाइन सेवन जीरो सिक्स और वन थाउजेंड से इसको करेंगे डिवाइड। तो अब यहाँ पे ऑलरेडी फोर डिजिट का नंबर है, तो इसको क्या करेंगे हम लोग, one two three three zero है तो वन टू थ्री, यहाँ पे थ्री हो गया, उसके बाद पॉइंट यहाँ आएगा पॉइंट, तो ये क्या हो जाएगा nine point seven zero six, ये हो गया इसका आंसर, केजी में आ जाएगा आंसर हो गया। अब उसी तरह से क्वेश्चन नंबर ई में, तो यहाँ पे एक बड़ा सा नंबर दिया हुआ है, तो इसको हम लिखने के बाद इसको करेंगे वन थाउजेंड से डिवाइड, तो फिर यहाँ पे तीन जीरो, तो इसका मतलब वन टू थ्री, थ्री के बाद पॉइंट देंगे, इसका मतलब eighteen point zero zero nine K G, ये इसका आंसर हो गया। यहाँ पे भी वही चीज़ है, सेवन फाइव डबल जीरो को करेंगे हम लोग वन थाउजेंड से divide, one two three, three के बाद इधर से गिनेंगे और पॉइंट देंगे, इसका मतलब है कि equal to seven point five double zero K G answer. ये हो गया कंप्लीट, काफ़ी आसान है। क्वेश्चन नंबर जी में दो भाग में दिया हुआ है, वन के जी के जी में दिया हुआ है और ये ग्राम में दिया हुआ है, तो हमको के जी में बनाना है। इसको हम डायरेक्ट लिख सकते हैं equal to one point seven ninety three K G, ये हो गया इसका आंसर। और बस उसी तरह का ठीक उसके उल्टा जो है क्वेश्चन नंबर टू में दिया हुआ है, यहाँ पे कन्वर्ट इनटू ग्राम। अब जो है केजी और ग्राम दोनों में ये दिया हुआ है और इसको बदलना हमको सिर्फ ग्राम में बदलना है, केजी हटा देना है। तो इसको हमको केजी जो है उसको हमको कन्वर्ट करना है, जो ग्राम है उसको सिर्फ ऐड कर देना है। तो क्या करेंगे, वन केजी दिया हुआ है और हम लोग जानते हैं कि one K G equal to one K G equal to one thousand gram, और हमको ग्राम में चेंज करना है तो हम वन थाउजेंड से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हमको बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में जाना है। तो बड़े बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में जाने के लिए हमको मल्टीप्लाई करना पड़ता है, तो हम सिर्फ केजी को मल्टीप्लाई करेंगे। तो वन केजी मेरे पास है तो उसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं वन थाउजेंड से, प्लस कर देते हैं प्लस ट्वेंटी, तो ये क्या हो जाएगा, ये जो मल्टीप्लाई होगा वन से तो वन थाउजेंड ही रहेगा, वन थाउजेंड प्लस ट्वेंटी, तो क्या हो जाएगा वन थाउजेंड ट्वेंटी ग्राम। ये हो गया आंसर, ये हो गया।
ठीक उसी तरह से इसको करेंगे। अब यहाँ पे केजी के जगह पे पॉइंट के इधर जो होता है वो केजी होता है और ये ग्राम होता है, तो यहाँ पे कोई भी केजी नहीं है। अगर हम इस तरह से करते हैं तो इसमें भी वही आएगा, जीरो लेते हैं और वन थाउजेंड से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, प्लस करते हैं थ्री हंड्रेड सिक्स, तो ये जीरो से मल्टीप्लाई होने पर वो जीरो ही रहता है, तो ये जीरो हो गया प्लस थ्री हंड्रेड सिक्स, तो इसको प्लस करने पर उतना ही आएगा three hundred six gram, answer हो गया। उसके बाद question number C, question number C में यहाँ पे जो पॉइंट में जो दिया हुआ है वो हो गया केजी में और ये हो गया ग्राम, तो हम इसको भी ऐसे ही करेंगे। तो पॉइंट वाला जो है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, टू इंटू थाउजेंड प्लस ये जीरो का वैल्यू यहाँ नहीं बनेगा तो यहाँ हो जाएगा सिक्सटी, तो यहाँ हो जाएगा one thousand into two, two thousand हो जाएगा, plus sixty equal to two thousand sixty gram, answer ये हो जाएगा। हो गया। इसके आगे हम लोग देखते हैं। इसके आगे क्वेश्चन नंबर डी में यहाँ दिया हुआ है, तो एटी नाइन दिया हुआ है, eighty nine point zero zero seven, तो एटी नाइन को हम लोग eighty nine into one thousand plus seven हो जाएगा, जीरो जीरो का उसके पहले जो है उसका कोई वैल्यू नहीं होगा। तो एटी नाइन को मल्टीप्लाई मतलब आए हुए हैं मल्टीप्लाई करने के लिए कि जीरो को मल्टीप्लाई किस तरह से किया जाता है, तो एटी नाइन का एटी नाइन रह जाएगा, उस पर तीन जीरो आ जाएगा, एटी नाइन पे तीन जीरो, वन टू थ्री ये हो गया, और प्लस सेवन, तो इसका क्या हो जाएगा eighty nine zero zero seven, ये हो गया, इतना ग्राम हो गया, ये आंसर हो गया इसका। उसके बाद इसमें भी बिल्कुल वैसा ही है, seventy seventy into one thousand plus हो गया एट नाइन थ्री, सेवेंटी पे थ्री जीरो आ जाएगा, seventy one two three plus eight nine three, तो क्या हो जाएगा seven zero eight nine three gram, ये आंसर हो गया, ये कंप्लीट हो गया। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये सारे क्वेश्चन काफ़ी इजी हैं, आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ पे convert into kilogram and gram, kilogram में भी बदलना है और ग्राम में भी बदलना है। तो किलोग्राम और ये ग्राम में है, तो किलोग्राम में बदलने के लिए क्या करना होगा, हमको वन थाउजेंड से इसको डिवाइड देना पड़ेगा। वन थाउजेंड से डिवाइड देंगे तो पॉइंट के बाद जो आएगा वो ग्राम में हो जाएगा और पॉइंट से पहले जो आएगा वो किलोग्राम में हो जाएगा। तो हम इसको देते हैं वन थाउजेंड से, जो लिखा हुआ है उसी को लिखते हैं, थ्री जीरो हो गया और सिक्स हो गया, इसको वन थाउजेंड से डिवाइड दिए तो यहाँ तीन जीरो है तो वन टू थ्री, थ्री के बाद पॉइंट हो जाएगा। ये हो गया seventy point zero zero six, इसका मतलब हो गया सेवेंटी के जी six gram, ये आंसर हो गया इसका। उसके बाद इसमें भी वही करना है, सब में सेम काम करना है, जितना लिखा हुआ है उसको लिखना है और वन थाउजेंड से डिवाइड दे देना है। तो यहाँ पे थाउजेंड में है तो इसको वन थाउजेंड से डिवाइड दे दिया, वन टू थ्री, थ्री के बाद इधर पॉइंट लग जाएगा। इसका मतलब है कि ये हो जाएगा five point nine zero eight, इसका मतलब है five K G nine hundred eight, nine hundred eight gram, ये आंसर हो गया। अब सी नंबर में यहाँ भी वही करना है, one three seven double zero one thousand, one two three, three के बाद पॉइंट लग जाएगा, तो यहाँ आ गया thirteen point seven double zero. तो ये इसका मतलब है कि thirteen K G K G seven hundred gram. D number में डी नंबर में ऑलरेडी पॉइंट में दिया हुआ है तो इसको हमको और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। जो पॉइंट में दिया हुआ है तो पॉइंट से पहले जो है वो केजी में हो जाएगा और ये ग्राम में हो जाएगा। तो यहाँ पे हम डायरेक्ट लिख सकते हैं twenty one K G nine hundred nine gram, हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर ई में यहाँ भी पॉइंट में दिया हुआ है और यहाँ भी पॉइंट में दिया हुआ है, इसका मतलब है कि हम लोग इसका आंसर डायरेक्ट लिख सकते हैं। Forty five K G zero zero eight लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि एट ग्राम हो जाएगा, एट ग्राम। अगर यहाँ पे रहता तो एट्टी ग्राम होता और अगर यहाँ पे रहता तो एट हंड्रेड ग्राम होता। ये आंसर हो जाएगा। यहाँ पे सिक्सटीन के जी सेवेंटी ग्राम, ये आंसर हो गया। अब वर्ड प्रॉब्लम दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर फोर में, तो इसको पहले हम लोग बढ़िया से पढ़ेंगे, उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। Richa bought zero point five K G butter. Richa एक लड़की है जो zero point five K G butter खरीदती है। She told her mother that she has bought fifty gram butter. और वह जब वापस बाजार से आती है तो अपनी मम्मी से बोलती है कि वह पचास ग्राम बटर मक्खन खरीदी है। वाज she right, क्या वह सही बोलती है? If not, अगर नहीं बोलती है, what should be the correct answer, तो फिर सही आंसर क्या होगा? तो यहाँ पे फिफ्टी ग्राम बोल रहा है और यहाँ पे जीरो पॉइंट फाइव, ये डिफरेंट है, ये ग्राम में है, ये केजी में है, इसीलिए डिफरेंट है। सबसे पहले हम बोलेंगे कि she was not right, सबसे पहले वो सही नहीं बोली, तो सही क्या होगा? ये फिफ्टी ग्राम तो पता चल रहा है हमको, ये केजी में दिया हुआ है, कैसे पता चलेगा ये कितना ग्राम है? तो इसको केजी को हम लोग ग्राम में जब चेंज करते हैं तो क्या करते हैं, वन थाउजेंड से उसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसको हम लोग कन्वर्ट करके देख लेते हैं, zero point five into वन थाउजेंड, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं इससे, तो क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने पर क्या होता है, जीरो वाले से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये जो है बड़ा होते जाएगा। तो ये तीन ठो जीरो है तो ये पॉइंट जो है वो तीन बार इधर आएगा, तो एक बार आएगा यहाँ, फिर एक बार आएगा तो एक जीरो आ जाएगा, और फिर एक बार आएगा तो उस पर डबल जीरो आ जाएगा। इसको आप मल्टीप्लाई जब करेंगे तो ये आएगा फाइव हंड्रेड आ जाएगा, फाइव हंड्रेड आ जाएगा, फाइव हंड्रेड ग्राम। तो ये फिफ्टी ग्राम बोली है और ये फाइव हंड्रेड ग्राम है, मतलब है कि ये डिफरेंट है और ये करेक्ट क्या होगा, फाइव हंड्रेड ग्राम करेक्ट होगा। Five hundred gram is correct answer. तो यही आंसर हो जाएगा। ये हो गया कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फाइव में हम लोग देखते हैं, जो इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। ये कोई एक्सरसाइज जो है कंप्लीट खत्म हो जाएगा। इसको भी हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे, उसके बाद पता चलेगा। Atul ordered for one K G thirty gram, Atul एक किलो तीस ग्राम ऑर्डर करता है। The shopkeeper weights one point three zero K G rice for him. तो दुकानदार जो होता है वो उसके लिए one point three zero K G rice तोल के रख देता है, वेट कर देता है। Did he get the correct weight, क्या उसने सही माप किया है, वो जितना बोला उतना वो वेट किया? If not, अगर नहीं किया है, what should be the correct weight, तो करेक्ट वेट क्या होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखते हैं कि वो गलत वेट किया है। सबसे पहले ये पता चल गया कि उसने सही माप नहीं किया है, तो सही क्या होगा, तो यहाँ पे केजी में हमको निकालना है। इसको पहले हम ग्राम में चेंज कर देते हैं, फिर हम कंप्लीटली वो कितना केजी में आएगा पता चल जाएगा। तो one K G one K G into thousand plus thirty, क्या हो जाएगा, one thousand plus thirty equal to one thousand thirty gram, इतना हो गया। ये कितना केजी हो जाएगा, तो केजी में इस तरह से आएगा वन थाउजेंड, वन थाउजेंड हो गया, तो ये क्या हो जाएगा equal to one point zero three zero K G, one point zero three zero answer, K G answer ये हो जाएगा, ये सही वेट हो जाएगा। यहाँ पे एक्सरसाइज सत्तावन पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से मैथ में थोड़ा भी मदद मिल रहा है तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, और कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए, या फिर व्हाट्सएप नंबर मैंने दे दिया है, आप उसमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और नेक्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।